लिबनान के इरान समर्तित हिजबुल्ला ने एक बार फिर इसराइल को देहला कर रख दिया है बीते शनिवार यानि 27 अप्रेल को उत्री इसराइल को ट्रोन और गाइड़िड मिसालों से निशाना बनाया इजबुल्ला का ये हमला बदले की याग की तरह देखा जा रहा है क्योंकि सीमा पार इसराइली हमले में उसके दो सदस्यों समेट तीन लोगों की मौत हो गई थी समू के एक ब्यान में कहा गया कि उसने अल मनारा सैने कमान के मुख्याले और गोलानी ब्रिगेट की क्यानवी बटालियन की सेनाओ पर विस्वोटक द्रोन और गाइड़ेड मिसालों का उप्योग कर एक जोड़दार हमला किया इसराइली सैना ने कहा कि उसकी आरेंड डॉम वायू रक्षा पढणाली ने लेबनान से उत्तरी इसराइल के मनारा शेतर में परवेश करने वाले संदिग्ध हवाई लक्षे को सफलता पुर्वक रोख दिया है आपको बता दे कि हिजबुला खुद को एक करांतिकारी संग्ठन के रुप में देखता है जो इसराइल के खिलाफ व्यापक मुस्लिम संगर्ष के नेताओं में से एक है इसराइल को नश्च करना इसकी स्थापना के बाद से इसकी मूल विचारदारा का हिस्सा रहा है और इसके दिक्तर सदस से इमानदारी से यहोदी राज्ये के अस्तित्त के खिलाफ है लेबनान की राष्टी समाचार एजिंसी ने बताया कि सैब्रिन गाओं में एक घर पर इसराइली हमले में 11 लोग गायल हुए जिन में से गंबी रूप से गायल हो गया सैना ने एक ब्यान में कहा इससे पहले शनिवार को इसराइली लडाको विमानों ने दक्षनी लेबनान के कोजा शेतर में हिस्बुल्ला सैने डाचे पर हमला किया हिजबुल्ला ने शनिवार को दो अलग अलग वियानों में कफ्र किला और खियाम गाओं के दो लड़ाकों की मौत पर शोक व्यक्त किया था इसमें कहा गया था कि वें येरुशिलम की सड़क पर शहिद हो गए तेहरान के दमिश्क वानिजिक दूतावास पर एक अप्रेल को बंबारी को लेकर इसराइल और इरान के बीस्तनाव बढ़ने के बाद से हिजबुल्ला ने इसराइल में सहने स्थलोक को निशाना बनाना तेश कर दिया है आपको बता दे कि इसराइल हमास युद में हिजबुल्ला शुरू से ही ऐसा पक्ष रहा है जो हमास के साथ खड़ा है हिजबुल्ला ऐसा सैने संगठन है जो इरान से पोशित है और वे फिलिस्तिन के समर्थन और इसराइल के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है जब हमास ने 7 अक्टूबर को इसराइल पर हमला किया था और ये हिजबुल्ला ही था जो खुलकर हमास के साथ खड़ा हुआ था यहां गोर करने वाली बात ये है कि हिजबुल्ला और इसराइल दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ जंग का एलान नहीं किया है और दोनों के बीच जड़ पे होती आ रही है